नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
कलश स्थापना के साथ आज से शुरू होगा शारदीय नवरात्र। राजधानी में दुर्गोत्सव की तैयारी शुरू हो गई है। बता दें, शारदीय नवरात्र गुरुवार से आरंभ हो जाएगा। मां के भक्त इसी दिन अपने घर के अलावा मंदिरों में विधि विधान के साथ कलश स्थापना कर देवी भागवती की पूजा में नेम निष्ठा के साथ लीन रहेंगे। बता दें, पूजा अनुष्ठान करने वाले मां दुर्गा से महामारी कोरोना से रक्षा एवं सुख समृद्धि की कामना करेंगे। शहर के विभिन्न इलाके में बुधवार को पूजा सामग्री और कपड़े की दुकानों में श्रद्धालुओं की भीड़ दिखी। झारखंड के स्कूलों का बढ़ेगा शैक्षणिक सत्र। राज्य के सरकारी स्कूलों में शैक्षणिक सत्र आगे किया जाएगा। बता दें, कोविड नाइन्टीन के कारण विद्यालय के बंद रहने से बच्चों की पढ़ाई को हुए नुकसान की भरपाई के लिए वर्ष 2024 तक राज्य में शैक्षणिक सत्र को आगे बढ़ाया जाएगा। इसकी शुरुआत इस वर्ष से की जाएगी। बता दें, स्कूलों में शैक्षणिक सत्र एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक संचालित होता है, लेकिन अगले तीन साल तक के समाप्त होने की तिथि में बदलाव किया जाएगा। बता दें, वर्ष 2021-22 का सत्र 31 मार्च को समाप्त नहीं होगा। अब यह सत्र 30 जून तक चलेगा। ऐसे में वर्तमान शैक्षणिक सत्र तीन माह आगे बढ़ाए जाएंगे। बच्चों की सीखने की क्षमता के आकलन को लेकर 12 नवंबर को सर्वे। सरकारी स्कूलों, सहायता प्राप्त तथा मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों की सीखने की क्षमता के आकलन के लिए नेशनल अचीवमेंट सर्वे 12 नवंबर को आयोजित होगा। बता दें, पहली बार इस सर्वे के तहत आकलन परीक्षा केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा ली जाएगी। राज्य सरकार ने इस परीक्षा को लेकर तैयारियां तेज कर दी है। नेशनल अचीवमेंट सर्वे के तहत होने वाली परीक्षा में कक्षा तीसरी, पाँचवीं, आठवीं तथा दसवीं के विद्यार्थी शामिल होंगे। यह सर्वे राज्य के पैंतीस सौ सात स्कूलों में होगा। इसके लिए प्रत्येक जिले से डेढ़ सौ से एक सौ पचहत्तर स्कूलों का चयन किया गया है। पूजा पंडालों में सादे लिबाज में तैनात रहेंगे जवान। दुर्गा पूजा के दौरान सुरक्षा व्यवस्था को लेकर रांची पुलिस सतर्क है। बता दें, शहरी के साथ ग्रामीण इलाकों में सुरक्षा के विशेष इंतजाम होंगे। पूजा के दौरान मारपीट, छिनताई के साथ चोरी की घटनाओं पर रोक लगाना प्राथमिकता होगी। इसको लेकर ग्रामीण एसपी नौशाद आलम ने एरिया के डीएसपी और थानेदार को विशेष दिशा निर्देश दिए हैं। दुर्गा पूजा समिति से अपने अपने पूजा पंडालों में सीसीटीवी कैमरे लगाने की अपील की गई है। साथ ही महिलाओं के साथ किसी प्रकार की बदतमीजी न हो, इसको लेकर सभी पूजा पंडालों में महिला और पुरुष बलों की तैनाती होगी। कुछ जवान सादे लिबाज में जबकि अन्य वर्दी में विधि व्यवस्था में सहयोग करेंगे।
झारखंड में हाई और प्लस टू स्कूलों में बदलेगी मूल्यांकन प्रक्रिया। राज्य की हाई और प्लस टू स्कूलों के छात्रों के मानसिक मूल्यांकन की प्रक्रिया बदल ली जा रही है। बता दें, अब मूल्यांकन पूरी तरह बोर्ड परीक्षा की तर्ज पर होगा। इससे छात्र छात्राओं के लिए बोर्ड परीक्षा की तैयारी में सहूलियत होगी। मूल्यांकन में पूछे जाने वाले प्रश्न और उनके अंक बोर्ड परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों के आधार पर ही होंगे। इसमें वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न शामिल होंगे। बता दें, स्कूलों में प्रश्नों को भेजने की प्रक्रिया इसी सप्ताह से शुरू हो जाएगी। मूल्यांकन में यह नई व्यवस्था नौवीं से बारहवीं कक्षा तक के छात्र छात्राओं के लिए की गई है। रेल टिकट के साथ कुली की भी ऑनलाइन बुकिंग। ट्रेनों से उतरे यात्रियों को अब स्टेशन पर सामान उठाने के लिए कुली नहीं खोजना पड़ेगा। बता दें, ट्रेन से उतरते ही ऑनलाइन बुक कुली यात्री के कोच व सीट पर आ जाएंगे, क्योंकि अब टिकट के साथ ही कुलियों की बुकिंग होगी। बता दें, यह सुविधा दक्षिण पूर्व रेलवे जोन के मंडल रेलवे स्टेशनों पर जल्द शुरू होने जा रही है। यात्रियों को ऑनलाइन कुलियों की सुविधा आईआरसीटीसी देगी। इसके लिए आईआरसीटीसी की टिकट बुकिंग वेबसाइट में पोर्टर का कॉलम होगा। पीएम आवास के लिए चलेगा विशेष अभियान। ग्रामीण विकास विभाग झारखंड के सचिव मनीष रंजन ने मनरेगा एवं प्रधानमंत्री आवास योजना के क्रियान्वयन की समीक्षा बैठक की। इस दौरान जहां अपेक्षाकृत कम प्रगति करने वाले जिलों के डीडीसी को कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया गया, वहीं मनरेगा, पीएम आवास योजना व पंचायती राज में खाली पदों को जल्द भरे जाने का भी निर्देश दिया। बता दें, समीक्षा के क्रम में बताया गया कि विभाग द्वारा राज्य में 7 अक्टूबर से 30 नवंबर 2021 तक प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत आवास प्लस योजना में विशेष अभियान चलाया जाएगा। इस अभियान के दौरान अपूर्ण आवासों को शत प्रतिशत पूर्ण किए जाएंगे। आवास प्लस के अंतर्गत शत प्रतिशत आवासों की स्वीकृति एवं प्रथम किस्त शत प्रतिशत निर्गत करने का भी लक्ष्य रखा गया है। सिमडेगा में इंटर स्टेट जेवर तस्कर गिरफ्तार, 25 लाख के चांदी का आभूषण बरामद। सिमडेगा जिले के बांसजोर पुलिस ने 25 लाख रुपए कीमत की 38 किलो 830 ग्राम चांदी के साथ दो इंटर स्टेट जेवर तस्कर को गिरफ्तार किया है। यह कार्रवाई गुप्त सूचना के आधार पर हुई है। बता दें, गिरफ्तार दोनों आरोपी साहेबगंज जिले के निवासी हैं। वहीं अभियान में शामिल पुलिस टीम को एसपी ने पुरस्कृत भी किया है। एसपी डॉक्टर शम्स तबरेज ने पत्रकारों को बताया कि गुप्त सूचना के आधार पर उड़ीसा और झारखंड सीमा पर स्थित बांसजोर थाना इलाके के महुदा टोली में अपराध नियंत्रण को लेकर वाहन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा था। इसी क्रम में एक सादे रंग के स्कॉर्पियो कार को रोका गया।
थर्ड वेव को लेकर 50 करोड़ की योजनाओं की शुरुआत मुख्यमंत्री। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने रांची सदर हॉस्पिटल में 100 लीटर प्रति मिनट क्षमता वाले पीएसए ऑक्सीजन प्लांट का शुभारंभ किया। वहीं रिम्स में सेंट्रल लैब, सीटी स्कैन और कोबास अड़सठ सौ लैब का उद्घाटन किया। साथ ही उन्नीस जिलों के 27 स्थानों पर पीएसए का भी उद्घाटन हुआ। बता दें, सीएम श्री सोरेन और स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने 50 करोड़ की योजनाओं का लोकार्पण किया। इस मौके पर जहां सीएम सोरेन ने कहा कि थर्ड वेव को लेकर राज्य सरकार सचेत है, इसके लिए सभी जिलों में इसकी तैयारी पूरी की जा रही है। उन्होंने कहा कि राज्य सरकार की कोशिश है कि हर हाल में लोगों को स्वास्थ्य सुविधा उपलब्ध हो। झारखंड में सात नए केस मिले हैं, जो रांची से एक, पूर्वी सिंहभूम से पाँच और धनबाद से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तिरासी है। भारत में बाईस हज़ार छः सौ पाँच नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख सैंतीस हज़ार तीन सौ चौंसठ है। हजारीबाग के पचास उर्दू स्कूलों में नहीं सुधरा हॉलीडे टेबल। झारखंड के हजारीबाग जिले में प्रारंभिक 50 सरकारी उर्दू स्कूल के लगभग 255 शिक्षक आठ दिन शुक्रवार साप्ताहिक अवकाश समायोजित की मांग को लेकर आंदोलित हैं। बता दें, कई शिक्षक संगठनों ने प्रभारी डीएसई मिथिलेश कुमार सिन्हा से मुलाकात कर रांची, गिरिडीह एवं पलामू जिले का हवाला देकर हजारीबाग में शुक्रवार साप्ताहिक अवकाश के आठ दिनों का समायोजन करने को कहा है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह ने 2021 में नए नियम लागू कर राज्य भर में प्रारंभिक हिंदी एवं उर्दू स्कूलों के लिए एक समान साठ दिनों का अवकाश तालिका निर्माण किया। चतरा में परिवार नियोजन के बाद भी महिला बनी मां। परिवार नियोजन के तहत बंध्याकरण करने के बाद भी महिला मां बन गई है। बता दें, उसने ऑपरेशन के आठवें माह में बच्चे को जन्म दिया। यह मामला चतरा जिला अंतर्गत मयूरहंड प्रखंड के तिलरा गांव की है। बता दें, मामला सामने आने पर सिविल सर्जन ने कहा कि किससे चूक हुई है, इसका पता लगाया जा रहा है। मयूरहंड प्रखंड स्थित तिरला गांव के राजू पासवान की पत्नी कंचन देवी ने 25 जनवरी को इटखोरी के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में बंध्याकरण कराया था। रेल कर्मियों को अठहत्तर दिनों का बोनस। रेलवे बोर्ड के चेयरमैन सुनीत शर्मा ने जानकारी दी है कि रेलवे के कर्मियों को अठहत्तर दिनों का बोनस देने का फैसला केंद्रीय कैबिनेट में लिया गया है। उन्होंने बताया कि दुर्गा पूजा से पहले सभी रेल कर्मियों के खाते में बोनस की राशि का भुगतान कर दिया जाएगा। इससे चक्रधरपुर रेल मंडल के करीब उन्नीस हजार कर्मियों के खाते में भी बोनस का पैसा आएगा। जोन्हा के लेपसर जंगल में फर्जी वनरक्षी प्रशिक्षण केंद्र। जोन्हा के लेपसर जंगल में फर्जी तरीके से चलाया जा रहा वनरक्षी प्रशिक्षण केंद्र का अनगड़ा थाना पुलिस व वन विभाग ने बुधवार को उद्भेदन किया है। इस मामले में अनगड़ा वनपाल अमर पासवान के बयान पर तीन लोगों सालहन के शामसाद अंसारी, अमित चौधरी व पटना निवासी डॉक्टर सुशील कुमार सिंह के खिलाफ नामजद प्राथमिकी दर्ज की गई है।
कैंप लगाकर सभी को ऋण मुहैया कराएंगे बैंक। झारखंड में त्योहारी सीजन में लोगों के लिए आसान ऋण मुहैया कराने की पहल राज्य के बैंकों ने की है। बता दें, इस कड़ी में 7 अक्टूबर से राज्य के सभी जिलों में क्रेडिट आउटरीच अभियान की शुरुआत की जा रही है। बता दें, इसके तहत बैंक जिलों में कैंप लगाकर ऋण समेत तमाम बैंकिंग सेवाएं लोगों को मुहैया कराएंगे। राज्य स्तरीय बैंकर समिति की इस पहल की भागीदारी में राज्य के सभी कमर्शियल, क्षेत्रीय ग्रामीण bank, cooperative bank, small finance bank व पेमेंट बैंक सहायक बनेंगे। पलामू में माइनिंग विवाद, कई घायल। सदर थाना क्षेत्र के पिपरडीह में माइनिंग विवाद में बुधवार को जमकर गोलियां चली। बता दें, इस घटना में एक महिला को पैर में गोली लगी है। उसे इलाज के लिए Medini Rai medical college and hospital में भर्ती किया गया है। उसकी हालत फिलहाल खतरे से बाहर है। बता दें, पुलिस ने घटनास्थल से आधा दर्जन बाइक और जेसीबी को भी जब्त किया है। घटना की जानकारी मिलने के बाद सदर थाना प्रभारी मौके पर पहुंच गए। मामले की छानबीन की जा रही है। एक दर्जन से अधिक हमलावरों ने कई राउंड फायरिंग की है। पलामू व हजारीबाग मेडिकल कॉलेज में दाखिले का अनुरोध। स्वास्थ्य विभाग के अपर मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने फूलो झानो मेडिकल कॉलेज के दूसरे सत्र में 100 सीटों पर दाखिले की अनुमति दिए जाने पर नेशनल मेडिकल कमीशन का आभार व्यक्त किया है। साथ ही शेख भिखारी मेडिकल कॉलेज हजारीबाग एवं मेदिनी राय मेडिकल कॉलेज पलामू में भी दूसरे सत्र में एमबीबीएस की 100 सीटों पर दाखिले की अनुमति प्रदान करने का अनुरोध किया है। बता दें, अपर मुख्य सचिव ने एनएमसी के चेयरमैन डॉक्टर सुरेश चंद्र शर्मा को इस बाबत एक पत्र भी भेजा है। महिला पर्यवेक्षक को 12 सप्ताह के अंदर नियमित करने का निर्देश। झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस डॉक्टर एसएन पाठक की अदालत में महिला पर्यवेक्षक को नियमित करने की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के आदेश के आलोक में 12 सप्ताह के अंदर महिला बाल विकास सचिव को नियमित करने का आदेश दिया है। बता दें, इससे पहले प्रार्थियों को सचिव के यहाँ आवेदन देना होगा। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने उमा देवी बनाम कर्नाटक सरकार के मामले में 10 साल सेवा देने वालों को स्वीकृत पद होने पर नियमित करने का आदेश पारित किया है। सहायक पुलिस कर्मियों की मांग जायज। आजसू अध्यक्ष सुदेश महतो का मंगलवार को पार्टी कार्यकर्ताओं ने मांडर, बीजूपाड़ा और मदरसा चौक पर गुलदस्ता देकर स्वागत किया। वे एक सम्मेलन में भाग लेने लोहरदगा जा रहे थे। बता दें, बीजूपाड़ा चौक पर पत्रकारों से बात करते हुए विधायक ने बताया कि मोराबादी में धरना दे रहे सहायक पुलिसकर्मियों की मांग जायज है। वहीं ओबीसी आरक्षण के बारे में कहा कि राष्ट्रीय मापदंड के अनुसार आरक्षण होना चाहिए और इसके लिए हमारी पार्टी लगातार आवाज़ उठा रही है। मौके पर कमलू साहू, जितेंद्र उरांव उपस्थित थे। आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।